सनातन अमर आत्मा परमात्मा रुपले अनन्द मात्रमा सबै सधै रही रणलै आत्मा ग्यान को दैनिक परवचन कारेक्रम अखंडा सुखा अध्वैत प्रदित बलराम जिसी स्वरस्वति को सात्मा हर एक दिन दिवसो एक पईन तालिस वजे देखी नमस्कार श्रीराम गीता को संदरों में इसको महत्यों संदरों में अर्थात इसको महात्मे संबंद में ब्रह्मा जिले नारज जिलाई अर्थात नारज जिको जानने इक्ष्यामा ब्रह्मा जिले श्रीराम गीता को महत्यों बारे मां भन्नु भाकचा जिन बन्नु भाकचा वहाले तिसको अंतिम स्लोक को नेपालीमा अर्था केशा बने श्रीराम गीता लाई दैनिक अध्येन गरने ले जे चाहो अर्था जे इच्छा गर्यो त्यो पूरा हुन्छा इसमा संका चाहिना इस्तो गरी ब्रह्मा जिले नारज जिलाई बन्ना माचा तेस्तो महान उपलब्धी यो श्रीराम गीता माचा श्रीराम गीता को साथ स्लोक बाट श्रीराम चंद्रा जिले उपदेश दिना शुरुगर्णों चा भाई लक्षण लाई अर्थात निमित्त लक्षण हो तर वास्तम्मा उपदेश संसार का आमी सबे लाई ने हो लक्षण जिको अर्थात भाई लक्षण को जिग्यासा कि थियो बने दाई संगा दाई स्रीराम संगा मेरो अविद्या कशरी नास हुँचा रा मेरो मुक्ति थिती कशरी संभव हुँचा यस बारे मां शिक्ष्यामलाई दिनोस बनेरा बड़ो बिनाय पुरवक भक्ति भाव पुरवक परणाम पुरवक यसरी अनुरोदगारे पछी नितेश पछी स्रीराम जीले दिनु वायको उपदेश हरुण शुरु को साथ सुलुक को विशे मां आमीले निजा अस्ती बढ़न गरिशायका चौँँ अर्था अर्थातिस मां छोटकरी मां केचा बने साथ सुलुक मां यो बन आश्रम अनुशार योग्य कर्म निश्काम पुरवक करे पछी चित्त सुद्धी उन्चा चित्त सुद्धी भाय पछी बैराग्य प्राप्ता उन्चा अर्था बैराग्य को अवलम्मन गरेर सबय कर्म परित्याक गरेर अर्था सबय कर्म बाट निव्रित्व भायर आत्म ज्यान प्राप्तिको लागी ज्यानिक गुरुको नजिक मां रहनू पर्छा इसरी शूरु में श्रीराम चंद्रा जो ले उपदेश्ति नू भाय को चाओ तिस पछी आठ स्लोक में भगवान श्रीराम चंद्रा ले की भन्यान चाओ बने यो एग्यादी जो कर्मा हरु चन ती एग्यादी कर्मा हरु बाट ने शरीर को उत्पत्ती हुन चन शरीर उत्पत्ती भायर हुन में कारण एग्यादी कर्मा हरु ने हुन अर्थात एग्ये कर्म हरू ये सकाम मानी से बाट ज्यादा प्रिया होंच अर्थात इस्तो फल प्राप्त होश अथ मेरो इच्छा इस्तो पुरा होश वनेर आदी राग द्वेस पुर्वक्त विविन्न आशा इच्छा पुर्वक्त बड़ो इच्छा पुर्वक्त एग्ये आदी गरियेक होंच अर्थात इग्ये आदी कर्म गर्दा खेरी तेस्तो बाट शुख अथो अधुख प्राप्त होंच तेस्त बाट धार्म अथो अधार्म उत्पन्न होंच अथो तेस्ते ले गर्णु बाट प्रिय बस्तु र अप्रिय बस्तु को परिणाम आउंच इस्तो यो जो एक्गे कर्म हरू फलको आशा इक्ष्या गरने अरूलाई और था सक्याम भावले अनेक आशा इक्ष्या रहित आपनो आडंबर देखाऊना होश अथवा विभिन्न उपकार को उद्ध्य से ले होश अथवा परशिद्य कमावना होश अथवा सबयले रामरुक कुरा सुनना देखना संभब होश आदी इत्यादी कारण माट जो गरिये को होँँचा तेसको निचोड माँ शुख या दुख अथवा धार्म अथवा अधार्म प्राप्त होँच धार्म को उद्ध्य सेले गरे प परकिरिया मा तेस्ट अधार्म पनी होना गाक होँच जस्तो द्रिस्टांत मा एक्गे गर्दा खेर परशादी अरु वित्राण गर्ण को लागी जो बनाईयेको होँच दावरा आधी को आगो को साधनले तो दावरा आधी पर्यो गर्दा खेरी कि दावरा मा लुकी छेप आधी किरा हरुपनी बसेका उनो सक्छान रत्यो आगो बाल्दा अथा दावरा बाल्दा ती किरा हरुपनी मर्ना जान्चान गया पसी तेसको फल्कले भग्ने किरा आधी जो मरे यह तैपे गर्णे वाला लाई था आचाई ना तापनी किरा आधी जो मरे तेसको पाप्त करता लेने भग्नुपार ने होंच जस बाट न जानी कनना पने अधर्म कहाँ दार्म में अधर्म का उन गाँँचकं, प्रह मैं एक और को भूग भुग न लाई सरीर को उत्पनना भालू थोग भूग और we धर्मा गरे शुक भोग्न लाई फेरी जन्मालीन परो अधर्मा पाप गरे तियो पाप कट्टी गर्णको लाई जन्मालीन परो तो ये जन्मको परमपरा चली रहांचा तो शरीर उत्पन्न भायवथी फेरी अनेक कारे गर्दाखेर ती कारे मात पुन्य अथवा पाप तो भ करने वाला लें पाप को उद्धेश से रहे को न होला, तरो पने कारेगरदा खेर अपरत्य छे रूपले। अेवको ईह हस्तो आएंा भाटामा हीडी हुआ हं मी ले ऐनसे अगरेने tut अग्या दे। पहले चीरा हर अभुल करेकर चील दोक्तना दोक्त वणधOUR diversity मिद्धोफ delivering test करने करते में ःवक्षो भीशान्ना पुन्य भोग्न अथा पाप भोग्न फेरी जन्मने लिनू पर। किने आफिले गरे को परिणाम भोग्ने आफिले ने ने हो। पुन्य गरे पनी भोग्ने आफिले पाप गरे पनी भोग्ने आफिले ने हो। इस कारण ले यो परकार ले एगे आजी विविन्न कर्म अरूप जहां सम्मा सकाम भावले गरी रहींचा। तिया सम्मा सरीर को उत्पत्ती संधाई भाहिरांचा। शरीर को उत्पत्ती भाहिरांचा। अनी कर्म विविन्न गर्णूप पर्ने कारण ले फेरी पाप रपुन्य पनी शिरजना हुँच। ये सरी चक्र जहीं कार्म रा जन्म संधाई चली रहने हुँच। बनेर एस्परकार ले शिर्राम चंद्रा जेले भाहिलाई बताउन हुच। अब ये बताउन को उद्धि से क्यों बने अब अविद्या नास गर्नको लागी अथुआ संधाई मुक्ति प्राप्त गर्नको लागी तो आपनों योग्यताद ये पाप पुन्ये बाट माथी उठनू पर्ने हुच। किना मने पाप पुन्ये गर्दा सम्मत पाप ले रामरो और पुन्ये ले पाप ले चाएने दुख भोग्नू पर्ने हुच। कि क्रमत संधिय अज्या बाट मैया तो नाश होना सके नू का अबिद्यय मुक्ति प्राप्त लीच। अभिद्या माया लाई नास गरनुछौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौ जन्मा को शोभाव लाई छरलंगा बताई देने होंचा अर्था जहां सम्मा कर्मा गरी रहीं छा तेहां सम्मा पाप पुन्ये ले छोड़ देना जहां सम्मा पाप पुन्ये रहीं छा ताहं सम्मा जन्मा चली रहांचा जन्मा ली रहनु परने होंचा जन्मा ली रहे पसी सोहा बता कर्मगर्णू परने होंचा कर्मगर्दा फेरी सोहा बता पुन्यर पाप भई हालचा सोहा बता होंचा जन्मा मृत्त्यु संधै चली राखने होंचा इस्तो सकाम पुरवक रक्योल कर्मगरी रहनू बाट राकदेश पुरवक रहनू बाट धर्मा अधर्मा गरी रहनू बाट प्रियर अप्रिय भाव रहुंजल सम्मा इसरी अगारी बढ़ना सकिन दैना तेस कारणले मुक्त होनको लागी अविद्या नास गर्नको लागी अथ ब्रमविद्या प्राप्त गर्नको लागी ये कर्मा र जन्म को स्वभाव राम्ररी जाने पशी अनि येस बाट उत्तिरुन होनू सक्णू पर्छ अर्था जन्म बाट उत्तिरुन होनू सक्णू पर इसको बासना बाट उत्रण उनसक्नु परचा यह मनोभाब बाट उत्रण उत्रण उनसक्नु परचा तव मातरे मुक्ति सिद्धा होने होनाले यह जन्म को कारण र कर्म को प्रभाब इसरी जाने रहा इसको समाधान पर्ति लाग्नु परचा बने आसले आसलोक मा शिर्राम च और ब्रम्ह ज्यान अविध्य-नास, ऀल्मपर्म्द रुप्य अखन्द रुप्य, साधिय, परिपुन रुप्य शुभाबिक रुप्यू-पर्माता मां मुक्ति भने को तो धर्म रा अधर्म यो जो द्वेत भाव चा एश बाट उत्तिल्ण उनुओ तेस कारण ले जबसंग कर्म भाव रही रहां चा तो जबसंग जन्म मिरित्व भाव रहीं चा तबसंग मुक्ति संभव हुँदेगे न अर्था अविद्या लाए नास गरना सक जबसंग माया अज्यान अविद्या को अधीन भाईंच तबसंग मुक्ति संभव हुँदेगे न जबसंग कर्म रा जन्म को प्रभाव मा परिराईंच तबसंग मुक्ति संभव हुँदेगे न तेस कारण ले इस्तो शोहाब जाने रा कर्म रा जन्म को शोहाब जाने रा टे अनुसार आपले आपनु योग्यता बनावनु पर्णी हुन्छ अन्ने एसरी दाई शिर्राम चन्दरले भाईलक्षोण लाई उपदेश गवर्णु हुन्छ आज लाई एतिने राखुम भोली फेरी नया थब विशेमा आउने चु तवसम्ना अद्वेत पर्दी बल्राम ची सरशतेला विदाया दिनोस नमस्कार